नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको साबूदाना का पापड़ बनाने की रेसिपी बता रही हूँ। इसको बनाना बहुत ही आसान है और ये पापड़ सबको बहुत पसंद आता है। साथ ही ये पापड़ हम व्रत में भी खा सकते हैं। बस इतना ध्यान रखना है कि इसको बनाते समय हम सादा नमक का इस्तेमाल करते हैं, उसकी जगह सेंधा नमक का इस्तेमाल करेंगे। तो चलिए बनाते हैं इसको। इसके लिए मैंने एक कटोरी साबूदाना, एक छोटा चम्मच जीरा और नमक, यहाँ मैंने सादा नमक का इस्तेमाल किया है। साबूदाने को मैंने रात भर पानी में भिगोकर रखा था। पानी बस साबूदाना को डूबने तक ही डालना है, ज़्यादा नहीं। ये देखिए अच्छे से भीग चुका है। अब हम साबूदाने के हिसाब से पाँच कप पानी लेंगे या एक लीटर मैंने पानी यहाँ पर लिया है। अब इसको हम गैस पर गर्म करने के लिए रखेंगे। इसको अच्छे से उबालेंगे। इसको जब ये पानी अच्छे से गर्म हो जाए तब इसमें हम एक छोटा चम्मच जीरा और एक छोटा चम्मच नमक डाल देंगे। जब पानी उबलने लगे तो हम साबूदाने को डालेंगे। साबूदाने को डालने से पहले इसको अच्छे से तोड़ मतलब हाथ में मसल लीजिए ताकि इसके दाने अलग-अलग हो जाएं, तो ही इसमें डालिए तो पापड़ आपके बहुत अच्छे बनेंगे। अब इसको थोड़ा मिलाइए ताकि ये बॉटम में जलने ना पाए और इसको अच्छे से पकाइए, उबलने दीजिए इसको गैस पे। जब इसमें उबाल आ जाए तो गैस को धीमा कर दीजिए और इसको तीन से चार मिनट तक पकाइए। इसको थोड़ा पकने में टाइम लगता है। साबूदाना पकने के बाद पूरा ट्रांसपेरेंट हो गया है। अब ये पक चुका है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। बंद करने के बाद हम इसको दो तीन मिनट के लिए छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए। इसके बाद एक प्लास्टिक शीट पे थोड़ा सा तेल डालकर इस अप्लाई करेंगे और चमचे से इसको थोड़ा थोड़ा डालेंगे। इसको फैलाना नहीं है, ये अपने आप आकार ले लेता है। देखिए यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल के रूप में बताया है और आप इसको डायरेक्ट धूप में बना लीजिए। और पापड़ फटे नहीं, इसका ध्यान रखिए कि आप इसको अच्छे से पकाइए और जितना मैंने मात्रा बताया है सामग्री का, उस हिसाब से इसको बनाइए, उस समय में बनाइए, आपका पापड़ बिल्कुल नहीं फटेगा और बहुत अच्छा बनेगा। अब इसको धूप में अच्छे से सुखा लीजिए। इसको सूखने में एक से दो मिनट लगेंगे अगर धूप बहुत अच्छी है तो। ये देखिए बहुत अच्छा ये सूख गया है और आप इस मैं तल कर दिखाती हूँ, ये बहुत ही अच्छा बना है। आप देख सकते हैं कि ये पापड़ कितना अच्छा सफ़ेद और साइज में बड़ा बन रहा है। ये बहुत ही क्रिस्पी और स्वादिष्ट होता है। इसको तलते समय थोड़ा चमचे से दबाते हुए तल लिए।
बहुत अच्छे से पक जाएगा ये दोनों तरफ। मुझे यकीन है कि आपको ये मेरी रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। और यदि आपको ये मेरी रेसिपी और मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक और शेयर करें, कमेंट्स करें कि ये कैसा बना है। और यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं मेरे अगले नए रेसिपीज़ के वीडियो में। Bye bye.